तो बच्चों cbse board class 10 का जब रिजल्ट बनेगा तो cbse board के हमारे स्कूल जो है वो हमारे मार्क्स को कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो सर प्लीज़ आप एक ऐसा वीडियो बनाइए जिसमें आप पूरी कंप्लीटली हमें एक सैंपल रिजल्ट बना के दिखाइए कि cbse board का एक छात्र है जिसके प्री बोर्ड में इतने मार्क्स हैं, मिड टर्म में इतने मार्क्स हैं, स्कूलों में यूनिट टेस्ट में इतने मार्क्स हैं, तो उसकी परसेंटेज बोर्ड की जब रिजल्ट आएगी तो कितनी परसेंट उसका हो सकता है। और आप लोग का ये रिक्वेस्ट था और आपकी रिक्वेस्ट को मैं पूरा ना करूँ ऐसा हो ही नहीं सकता, यानी कि आपके रिक्वेस्ट पे लेके आ गया हूँ मैं ये स्पेशल वीडियो। इस वीडियो में आपको पूरी कंप्लीटली बताने वाला हूं कि आपके स्कूल जो है आपके मार्क्स को कैसे कैलकुलेट करेंगे और साथ ही साथ आप खुद भी कैलकुलेट कर सकते हैं अपने मार्क्स को। तो इस तरीके से पूरी कंप्लीटली जो है आपको इस वीडियो में पूरी कंप्लीट जो है आपको परसेंटेज तक मैं आपको निकाल के दिखाने वाला हूँ। तो मैं जो है ये स्पेशल वीडियो मैंने आपके लिए प्रिपेयर किया है। तो इस वीडियो में टारगेट रखता हूँ लाइक का 200। तो मुझे पता है आप लोग जो है इस लाइक को टारगेट को बहुत ही जल्दी हिट कर देंगे काफ़ी कम समय में। तो मुझे उम्मीद है कि 200 लाइक आप जल्द से जल्द कंप्लीट करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। इस तरीके से जो है सैंपल रिजल्ट मैं प्रिपेयर कर रहा हूं। तो इसमें मैंने जो subject लिए हैं आपके मैथ और साइंस लिए हैं, क्योंकि इसी subject से सबसे ज़्यादा स्टूडेंट डरते हैं। तो मैथ और subject का पूरी कंप्लीटली जो है मैं आपको result और साथ साथ परसेंटेज भी प्रिपेयर करता हूँ। अब आपको असेसमेंट तो पता ही है, जैसे कि आपको पता होगा आपके स्कूलों में जितने भी यूनिट टेस्ट हुए होंगे, आपके जितने मिड टर्म एग्जाम हुए होंगे, जितने प्री बोर्ड हुए होंगे, उसके मार्क्स कुछ इस तरीके से हैं। यूनिट टेस्ट के 10 हैं, मिड टर्म एग्जाम्स हुए होंगे या हाफ ईयरली एग्जाम हुए होंगे उसके 30 मार्क्स काउंट करने हैं स्कूलों को। प्री बोर्ड जो हुआ था उसके 40 मार्क्स काउंट करने हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि स्टूडेंट्स का सपोज मान लेते हैं कि उस स्टूडेंट्स का आपका स्कूल में जो है परफॉर्मेंस कुछ इस तरीके से रहा था, यानी कि 30 मार्क्स का यूनिट टेस्ट उसका हुआ था जिसमें से 27 मार्क्स आए हैं। अब यहाँ पे देखिए 30 मार्क्स को लेकर मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, कई सारे स्टूडेंट्स कहेंगे कि हमारे यूनिट टेस्ट 20 मार्क्स के हुए हैं, तो कई सारे स्टूडेंट्स कहेंगे कि हमारे स्कूल में 40 मार्क्स के हुए हैं। तो ऐसे में आपको कैसे कन्वर्ट करना है मैं आगे बताऊंगा, आप लोग चिंता मत करिए। यहाँ पे 30 मार्क्स मैंने लिया है, यानी कि कई सारे मोस्ट ऑफ द स्कूलों की देखी जाए तो वहाँ 30 मार्क्स के ही यूनिट टेस्ट इस तरीके से होते हैं। तो इसको 10 मार्क्स में कन्वर्ट करना है। अगर आपको 40 हुए हैं, 30 हुए हैं, 50 हुए हैं, तो इसको भी बताऊंगा कि कैसे कन्वर्ट करना है। तो आप लोग बस देखिए, यहाँ 30 मार्क्स का यूनिट टेस्ट हुआ जिसमें 27 आए हैं। 80 मार्क्स का उनका हाफ ईयरली एग्जाम हुआ स्टूडेंट का या मिड टर्म एग्जाम्स हुआ जिसमें 72 आए हैं। और आपकी बात करें प्री बोर्ड एग्जाम्स में 80 मार्क्स का आपका पूरी कंप्लीटली मैथ का पेपर दी, उसने दिया जिसमें 68 मार्क्स आए हैं। और वहीं साइंस की बात करें तो 30 मार्क्स के यूनिट टेस्ट में 24 आए, और वहीं बात करें तो 69 80 में से आपके मिड टर्म एग्जाम्स में आए। और वहीं प्री बोर्ड के एग्जाम्स की बात करें तो यहाँ पे ब्लैंक है, तो इसका मतलब मैंने दूसरा केस भी आपके लिया है, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स ये हैं, मैंने कई सारे स्टूडेंट्स के कमेंट देखे, उनका कहना था कि सर हमने प्री बोर्ड को ही नहीं दिया या हमने मिड टर्म को नहीं दिया, हमने यूनिट टेस्ट नहीं दिया, तो ऐसे में हमारे मार्क्स को कैसे कंसाइडर किया जाएगा। तो ये केस को भी मैंने लिया है ताकि आप लोग इस चीज़ को भी अच्छी तरीके से समझ सकें कि इस केस में cbse board या आपके स्कूल जो है मार्क्स को किस तरीके से प्रिपेयर कर रहे हैं। तो इस चीज़ को भी मानेंगे, आपने मार्क्स देखा कुछ इस तरीके से मार्क्स हैं, आप अपने मार्क्स को भी इसी तरीके से कैलकुलेशन कर सकते हैं और नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना परसेंटेज आता है। तो चलिए बात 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 करते हैं, पूरी कंप्लीट कैलकुलेशन करते हैं। कुछ इस तरीके से मार्क्स मैंने मान लिया है कि स्टूडेंट्स के इस तरीके से है।
के दौरान किसी क्वेश्चन में डाउट आ गया है तो घबराइए नहीं, डाउटनट है ना, आपके किसी भी क्वेश्चन में डाउट है उसकी सिंपली एक फोटो क्लिक करिए। फोटो खींचने के बाद आपको उस क्वेश्चन को क्रॉप कर लीजिए, पांच सेकंड के अंदर आपको मिल जाएगा डाउटनट पे video solution. चाहे वो आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, cbse board का हो, यूपी बोर्ड का हो, महाराष्ट्र या किसी अन्य बोर्ड का हो, सबका सॉल्यूशन आपको मिलेगा डाउटनट पे। Class 6 टू 12 के क्वेश्चन हो, IIT-JEE Mains and Advanced के क्वेश्चन हो, या फिर आपके क्वेश्चन फिजिक्स के हो, केमिस्ट्री के हो, मैथ हो, Biology हो,
आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे Doubtnut App पर। साथ ही अब डाउटनट पे पढ़िए कोटा के top faculties GB sir, NJ sir, Akansha ma'am, Prince sir जैसे top teachers के साथ। यानी अब आपकी हर पढ़ाई होगी Doubtnut App पे। तीन करोड़ से ज्यादा छात्र अपनी पढ़ाई कर रहे हैं Doubtnut App पे, तो आप भी डाउनलोड करिए डाउटनट।
बात करते हैं मैथ, सबसे पहले मैथ की कैलकुलेशन करते हैं, उसके बाद मैं साइंस की करूंगा। तो मैथ की कैलकुलेशन करूं, लेकिन एक बात मैं आपको सबसे पहले क्लियर कर दूं, कई सारे स्टूडेंट्स नीचे कमेंट में कहेंगे सर हमारी यूनिट टेस्ट हो या मिड टर्म एग्जाम्स हुए या प्री बोर्ड, हमारे स्कूल में दो या दो से अधिक हुआ है, तो ऐसे में कौन से मार्क्स को हम यहाँ पे लिखें। तो ऐसे में आपको बता दूं आपके स्कूलों के पास ये ऑप्शन है कि अगर आपके दो प्री बोर्ड हुए हैं या मिड टर्म एग्जाम से कोई भी टेस्ट आपके दो या दो से अधिक है, तो उन सभी का आपको या तो एवरेज ले या स्कूल, या एवरेज नहीं लेंगे तो उन तीनों में या दोनों में जो भी सबसे बेस्ट मार्क्स होगा वो मार्क्स को यहाँ पे लिखा जाना है। तो इस अकॉर्डिंग आप लोग देख लीजिए कि आपके दो हुए हैं या तीन हुए हैं या आपके एक ही टेस्ट हुए हैं, तो एक टेस्ट हुए हैं तो आपको तो वही मार्क्स कंसाइडर किया जाएगा, लेकिन दो या दो से अधिक हुए हैं तो आपका बेस्ट मार्क्स या तो एवरेज मार्क्स को यहाँ पे लिखना है। अब मैथ सब्जेक्ट की मार्क्स इस तरीके से है तो कैलकुलेशन कैसे करना है। कैलकुलेशन बात करें तो तीस मार्क्स का मेरा पेपर हुआ था, तो लेकिन उसमें बात करूँ उसको सबसे पहले मुझे दस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि यूनिट टेस्ट के मार्क्स दस मार्क्स ही cbse board को दस मार्क्स ही काउंट होने हैं। तो थर्टी मार्क्स के टेस्ट को मैं सबसे पहले दस मार्क्स में काउंट करूँ यानी कि कन्वर्ट करूँ, तो इसको कन्वर्ट करने का भी कैलकुलेशन बहुत ही सिंपल है। ये cbse board ने आपको बताया था और ये मैंने रिसेंटली आपको दो दिन पहले वीडियोस में भी बताया था कि आप लोग भी अपने मार्क्स को इस तरीके से कन्वर्ट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको देखिए कैलकुलेशन कैसे करना है, यानी कि सत्ताईस मार्क्स आपके आए थे तो उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए उससे, यानी कि उस डिजिट से मल्टीप्लाई कर दीजिए जिसमें आपको कन्वर्ट करना है। तो मुझे टेन मार्क्स में कन्वर्ट करना है तो सत्ताईस इंटू थर्टी और डिवाइड बाई वो, यानी कि जिसमें आपका जिस मार्क्स का आपका यूनिट टेस्ट हुआ था, यानी थर्टी से मेरा टेस्ट हुआ था, तो इस तरीके से कैलकुलेशन करेंगे तो दस में से आपका नाइन मार्क्स आएगा। तो यहीं पे देखिए सेवेंटी टू इंटू थर्टी, क्योंकि मुझे थर्टी में कन्वर्ट करना है मार्क्स को, और डिवाइड बाई एटी क्योंकि एटी मार्क्स का मेरा टेस्ट हुआ था। तो इस तरीके से देखिए आपका यहाँ पे थर्टी मार्क्स में कन्वर्ट करेंगे तो आपके तीस में से सत्ताईस मार्क्स यहाँ पे हो जाते हैं, चालीस में से थर्टी फोर मार्क्स आपके यहाँ पे हो जाते हैं, बल्कि आपका यूनिट टेस्ट हुआ था एटी मार्क्स का जिसमें सिक्सटी एट आए थे। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पे मैथ का फाइनल मार्क्स जो है निकल के सामने आ गया है। आप फाइनल कैलकुलेट कर ले आपका एटी मार्क्स का, तो एटी में से आपको सत्तर मार्क्स, यानी मैथ में जो है इस तरीके से आपका इतने मार्क्स आए हैं, तो आपके मैथ में अस्सी में से सत्तर आने वाले हैं। अब इसी तरीके से साइंस की कैलकुलेशन करें तो साइंस की कैलकुलेशन भी बेहद ही सिंपल है। सबसे पहले देखिए सेम क्राइटेरिया को फॉलो करते हुए मुझे पूरी कैलकुलेशन करना है। तो सबसे पहले मार्क्स तो आपको पता ही है, मैंने बता दिया। अब यहाँ पे एक केस है, पहले मैं इसको कैलकुलेट कर लेता हूँ कि प्री बोर्ड में हमने एक प्री बोर्ड का एक छात्र है जिसने प्री बोर्ड एग्जाम को नहीं दिया, और आपके जो है आपके मिड टर्म भी हो सकते हैं या यूनिट टेस्ट भी हो सकते हैं। तो मैं इसी तरीके से सेम क्राइटेरिया से आप लोग भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो चलिए मैं सबसे पहले ये कैलकुलेशन कर लेता हूँ कि मेरे जो है प्री बोर्ड के एग्जाम्स नहीं हुए हैं, तो ऐसे में हमारे मार्क्स को कैसे स्कूल लेंगे। अब प्री बोर्ड के नहीं हुए हैं तो यानी साइंस सब्जेक्ट में नहीं हुए हैं, तो साइंस सब्जेक्ट में आपके प्री बोर्ड नहीं हुए, लेकिन मिड टर्म तो आपने दिया था उसी स्कूल में,
आपने यूनिट टेस्ट तो कई सारे टेस्ट हुए जो आपने उसी स्कूल में दिया हुआ था, तो ऐसे में स्कूल जो है उन दोनों टेस्ट यानी आपके मिड टर्म एग्जाम्स हुए थे या यूनिट टेस्ट हुए थे उसके एवरेज मार्क्स को प्री बोर्ड में यहाँ पे लेने वाले हैं। यहाँ पे देखिए एवरेज मार्क्स कैसे लेना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए आपके यूनिट टेस्ट और मिड टर्म एग्जाम्स हुए थे, इसके एवरेज लेना है। एवरेज कैसे लेना है तो सबसे पहले 30 मार्क्स का यूनिट टेस्ट हुआ था, 80 मार्क्स का आपका मिड टर्म हुआ एग्जाम हुआ था जो आपने दिया था। तो इसको सबसे पहले मैं आपको 40 मार्क्स में कन्वर्ट कर रहा हूँ। 40 मार्क्स में इसलिए कर रहा हूँ ताकि कैलकुलेशन जो है मुझे बाद में फिर से ना करना पड़े प्री बोर्ड एग्जाम्स के लिए, क्योंकि प्री बोर्ड को 40 मार्क्स में कंसाइडर करना है। तो ऐसे में 40 मार्क्स में डायरेक्ट मैंने कन्वर्ट कर दिया। 30 मार्क्स का जो आपका टेस्ट हुआ था जिसमें 24 आए थे, अगर इसको 40 में कन्वर्ट कर दिया जाएगा तो 40 में से आपके 32 मार्क्स यहाँ पे हो जाएंगे। इसी तरीके 80 वाला 80 मार्क्स का जो पेपर था जिसमें 69 आए थे, इसको अगर 40 मार्क्स में कन्वर्ट करेंगे तो 34.5 मार्क्स आपके होंगे। इन दोनों का एवरेज लेंगे तो कुछ इस तरीके से आपका साइंस का मार्क्स हो जाएगा। जो आपने पेपर नहीं दिया था तो एवरेज इस तरीके से आपका मार्क्स होगा, यानी 40 में से बात करें तो 33.25, यानी इसे आप 34 भी माने तो कोई गलत नहीं होगा, टीचर्स आपके यहाँ पे 34 ही आपको लिखने वाले हैं। तो इस तरीके से आपका मार्क्स यानी कि 40 में से 34 यहाँ पे साइंस पे मार्क्स होंगे। तब जब आपने प्री बोर्ड नहीं दिया है तो इन दोनों के एवरेज के हिसाब से आपका इस तरीके से मार्क्स आने वाला है। अब कैलकुलेशन उसी तरीके से है। सबसे पहले मैं बात करूँ तो इस मार्क्स को जो है पूरी कंप्लीटली मैंने कैलकुलेशन करना है। तो 24 मार्क्स का जो आपका आपका यूनिट टेस्ट हुआ था ये आपका 24, इसमें से सबसे पहले 10 मार्क्स में कन्वर्ट करेंगे, 30 से डिवाइड करेंगे तो सिंपल 8 में से आपका जो है यानी 10 में से 8 मार्क्स हो जाएंगे, 30 में से 26 मार्क्स हो जाएंगे, 40 में से 34, यहाँ पे मैं 34 कंसाइडर कर रहा हूँ इसको। तो फाइनल मार्क्स जो आपका साइंस का होगा वो फाइनल मार्क्स आपका 80 में से 68 मार्क्स होंगे। तो इस तरीके से देखिए आपका जो मार्क्स आपने पेपर नहीं दिया है उसके बावजूद भी आपके यहाँ पे 68 मार्क्स आपके इस तरीके से होते हैं। ये मार्क्स जो है आपके बढ़ भी सकते हैं और घट भी सकते हैं। ये कैसे होगा, जैसे कि आपको मैं बता दूं, यहाँ पे जो है मैंने काफ़ी कम कम करके मार्क्स लिया है। अगर आपके इससे अच्छे परफॉर्मेंस है, आपके स्कूलों में काफ़ी अच्छे अच्छे मार्क्स आए हैं, तो ये ओवरऑल ओवरऑल जो है आपका परसेंटेज आपका बढ़ जाएगा। तो ऐसे में जो बात करें तो अब बात करते हैं अब आखिर यानी हम मैंने मैथ का भी कैलकुलेशन कर लिया, अब साइंस का भी कैलकुलेशन कर लिया। अब बात करते हैं इंटरनल असेसमेंट को मैं जोड़ता हूँ। अब इंटरनल असेसमेंट एक अलग चीज़ है, जैसे कि आपको पता होगा अभी तक हमने जो कैलकुलेशन किया वो केवल 80 मार्क्स का इवोल्यूशन किया है। अब बात करते हैं 20 मार्क्स का इवोल्यूशन कैसे होगा। 20 मार्क्स आपके इंटरनल असेसमेंट के हैं, उसके बाद ही आपका 100 मार्क्स का पेपर बनेगा। तो यानी कि बात करें तो 20 मार्क्स का इंटर असेसमेंट। अब बात करते हैं कि इंटर असेसमेंट के मार्क्स में लिखूं कैसे, क्योंकि स्टूडेंट्स को जो है ये मार्क्स तो है, यूनिट टेस्ट के मार्क्स तो पता है उन्हें, मिड टर्म के मार्क्स पता है, प्री बोर्ड के भी मार्क्स स्टूडेंट्स को पता है, लेकिन इंटर असेसमेंट के मार्क्स तो किसी स्टूडेंट्स को नहीं पता, क्योंकि इंटर असेसमेंट के मार्क्स आपके स्कूल जो है यानी आपके जो टीचर्स हैं वो सीधा cbse board को भेजते हैं और वो जो है स्टूडेंट्स को नहीं बताई जाती। वो तब पता चलता है आपको जब रिजल्ट आता है, तो रिजल्ट में ही आपको पता चलता है कि इंटर असेसमेंट में आपके कितने कितने मार्क्स जो हैं, कौन से टीचर ने आपको कितने मार्क्स किस सब्जेक्ट में दिए हैं। अब इंटर असेसमेंट का मैं एक कॉमन आपको आइडिया देता हूं कि इंटर असेसमेंट स्टूडेंट्स को कितने दिए जाते हैं स्कूल से।
20 मार्क्स का यूनिट टेस्ट होता है। अगर आप क्लास में आप लोग मीडियम छात्र हैं या बिलो भी मीडियम हैं तो आपको जो है स्कूल जो है 15 मार्क्स से प्लस ही देंगे। यानी कि अगर आप प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं तो यहाँ पे थोड़ा एडवांटेज आपको मिलेगा कि यहाँ पे आपको 18 प्लस ही मार्क्स मिलेगा, यानी 18-19 मार्क्स तक आपको यहाँ पे मिलेगा। अगर आप लोग जो बिलो मीडियम छात्र हैं तो मीडियम में आप लोग उम्मीद कर लीजिए, यानी कि अगर आप क्लास में मीडियम छात्र हैं तो अट्ठारह उन्नीस तो आप आराम से लिख सकते हैं, टीचर्स आपको अट्ठारह उन्नीस से मार्क्स कम देंगे ही नहीं देंगे। अगर आप लोग गवर्नमेंट स्कूल में हैं तो आपको जो है यहाँ पे सत्रह अठारह लिखिए, या आपको गवर्नमेंट स्कूल भी ऐसा नहीं है कि बहुत ही कम मार्क्स देते हैं, पंद्रह प्लस मार्क्स आपको हर एक टीचर देंगे, चाहे आप गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ रहे हो चाहे प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहे हो। और वहीं अगर आप लोग क्लास में एक अच्छे छात्र हैं, आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे हैं और टीचर्स की नज़र में आप लोग अच्छे हैं, तो आप लोग यहाँ पे नाइन्टी ट्वेंटी मार्क्स आपको लिख सकते हैं, उन्नीस बीस आपके मार्क्स जो है टीचर्स देंगे ही देंगे। लेकिन जो है मैं यहाँ पे जो है एक सिंपली जो है अब अट्ठारह उन्नीस मैंने मार्क्स दिया है इस तरीके से। अब टीचर्स यहाँ पे कुछ भी दे सकते हैं, आपको भी नहीं पता, आपको जो है टीचर्स आपको कभी नहीं बताएंगे कि आपको इंटर असेसमेंट में कितने आए हैं, ये सीधा आपको रिजल्ट में ही पता चलेगा। लेकिन आप लोग यहाँ पे मान लीजिए कि आपको यहाँ पे अट्ठारह उन्नीस मैंने दिया है, इसी तरीके से आप लोग भी मान लीजिए सत्रह अठारह या अठारह उन्नीस मान लीजिए। अगर आप लोग क्लास में अच्छे परफॉर्मेंस आपने किए हैं, बहुत ही अच्छा स्टूडेंट है, आप क्लास के टॉपर स्टूडेंट्स में हैं, टीचर्स के नज़र में काफ़ी अच्छा है, तो आप यहाँ पे बीस बीस भी लिख सकते हैं। तो बीस बीस भी यानी ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स भी स्टूडेंट्स को टीचर्स आप देते हैं, और ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स जो है सबसे ज़्यादा स्कूल जो है टीचर्स देते हैं। और खासकर प्राइवेट स्कूल के जो टीचर्स होते हैं वो तो हर एक मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को ट्वेंटी दे ही देते हैं, क्योंकि उससे क्या होता है, आप लोग सोचिए कि बीस परसेंट का वेटेज आपके स्कूल के हाथ में है। अगर आपका यहाँ पे सौ में से आपको पेपर की बात करें तो अस्सी मार्क्स आपका आ रहा है, और ऐसे में अगर आप लोग पूरी कंप्लीटली टीचर्स आपको बीस मार्क्स दे रहे हैं तो टोटल हंड्रेड परसेंट मार्क्स जो यहाँ पे बनता है, यानी अस्सी बीस परसेंट का वेटेज टीचर के हाथ में, तो ये काफ़ी बड़ा जो है परसेंटेज का फैक्टर होता है। तो ऐसे में आप लोग इस तरीके से देखिए, अब यहाँ पे मैंने अट्ठारह नंबर लिया है मैथ में टीचर्स ने दिया है, और उन्नीस नंबर आपके साइंस में दिया है। अब यहाँ पे देखिए आपको अस्सी में से सत्तर आया था, तो इस तरीके से फाइनल आया आपका सौ मार्क्स का पेपर में एटी एट आएगा, साइंस में आपका एटी सेवन आएगा, और ओवरऑल दोनों सब्जेक्ट की परसेंटेज की बात करें तो आपका eighty seven point five percentage marks आएगा। ये दो सब्जेक्ट की इसी तरीके से आपके पाँच हैं या छः सब्जेक्ट हैं, तो आप लोग सभी के इसी तरीके से निकाल के मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपके कितने परसेंटेज बनते हैं। तो ये दो सब्जेक्ट का मैंने बताया, इस तरीके से आपका होगा, और कैलकुलेशन भी आपने सीख लिया किस तरीके से कैलकुलेट आपको मार्क्स करना है। तो ये सिंपल तरीका है जो cbse board आपको फॉलो कर रही है, और इस बार आपका रिजल्ट को इसी बेसिस पे बनाया जा रहा है, और जुलाई के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट भी cbse board जारी कर देगी। तो ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दो सौ लाइक का टारगेट जल्द से जल्द कंप्लीट कर दीजिए, क्योंकि आप लोग के लिए बहुत ही छोटा सा है और मुझे उम्मीद है कि काफ़ी वीडियो में मेहनत लगा है। आप लोग देख रहे हैं कई सारे व्हाइट बोर्ड पे मैंने सबसे पहले आपके लिए प्रिपेयर किया है, उसके बाद कैलकुलेशन किया है, तो काफ़ी मेहनत लगा है। तो मुझे लगता है दो हंड्रेड लाइक आपके लिए बहुत ही कम है, तो आप लोग इसको जल्द से जल्द जो है रीच करेंगे। टू हंड्रेड लाइक को जल्द से जल्द हिट करिए, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और इसी तरीके से आपकी कोई और भी रिक्वेस्ट है तो नीचे कमेंट करके जरूर पूछिएगा, क्योंकि यहाँ पे हर स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट को पूरी जा-, की जाती है। तो class 10 के स्टूडेंट्स, जय हिंद।